गुरा अपनून आज हुम बात करेंगे सोला प्लेक्सस यानि पीली किरन चक्र के उपचार का या उसका तालुग जो है पीली किरन उपचार कैसे करते हैं पीली किरन हस्तानतरन की पेशकश करने के प्रयास में एक बड़ी कखिनाई है कि यह प्रक्रिया पीली किरन की मूल निवासी नहीं है अगर आपको किसी को पीली किरन की उर्जा देनी है अब आपको याद होगा कि पहले बताया गया है कि पीली किरन पीली किरन जो है उसका तालुक हमारे शरीर से है फिजिकल भौतिक शरीर से तो भौतिक शरीर की उर्जा कैसे दी जाती है यह बहुत मुश्किल है क्योंकि आप किसी को अपने भौतिक शरीर की उर्जा देंगे तो उसकी आपकी अपनी उर्जा काफी मेरे ख्याल से कम हो जाएगी आगे पढ़ते हैं वो क्या कहते है पीली किरण वाली समस्या जो शुरू में पिचीदा लगती है वह है उपचार बहुत से लोग स्वयम को उपचार मानते हैं उपचारक मानते हैं मतलब हीलर्स मानते हैं आध्यात्मे के तिहास में चिकित्सकों का एक सम्मानिक स्थान है मतलब कि Healers जो हैं उनको बहुत सम्मान दिया जाता है पुराने नियम में अलिया है जो एक युवा लड़के के मरते हुए शरीर पर अपना शरीर रखता है और तीन सासों के साथ उसे वापस जीवित करता है नए जो नए जिन्दगी या नए नियम में नए समय में यिशु हैं और प्रेरित हैं यिशु और अपसल्स हैं जो बीमारों को ठीक करते हैं और यहां तक की मृतकों को जीवित भी करते हैं या किया है कुछ लोग हमेशा अपने हाथों के उपचार का प्राकृतिक उपहार लेकर पैदा होते हैं मतलब उनको एक जन्म से तोफ़ा होता है प्रह्मान से, क्रियेटर से कि वो किसी को अपने हाथों से कुछ भी किसे भी तरह से उनको ठीक कर सकते हैं किसी पर हाथ रग दें, किसी का हाथ सर दबा दें, किसी के लिए खाना बना दें, दवाई बना दें तो वो इंसान ठीक हो जाएगा हालांकि उर्जा उपचार दो प्रकार के होते हैं पीली किरण चिकत्सा जो रोगी पर उपचारक की इच्छा थोपना है और हरी किरण चिकत्सा मतलब एक तरह से अगर आप पीली किरण इस्तमाल करते हैं हीलिंग के लिए तो वो सामने वाले जो बिमार है उसके उपबर अपनी उर्जा को थोपना मतलब उसके स्वेच्छा का उलंगन करना एक तरह से और हरी किरण चिकत्सा जो है खुले रिदय के स्तर पर एक उर्जा विनिमिया मतलब के उर्जा का आधान प्रदान एक खुले दिल से पीली किरन प्रचार की चिकित्सा उर्जा एनजी एक्सचेंज है एनजी एक्सचेंज नहीं है पीली किरन की जो उर्जा होती है हीलिंग होती है वो आदान प्रदान नहीं है उप्चार करता की इच्छा, उप्चार कारात्मक उर्जा को रोगी के उर्जा शरीर में धाकेलती है, तो मतलब जो उप्चार कर रहा है, उसकी इच्छा, उसकी मर्जी, सामने वाले के शरीर के अंदर धाकेलना है, मतलब के जबरदस्ती एक तरह से उसे उप्चार देना है, ये पहले तीन चक्रों के लिए विशिष्ट एक तरफा उर्जा विनिमय है नीचे के तीन चक्रों के लिए इस तरह से उर्जा का आदान प्रदान करके उसका उपचार किया जाता है लेकिन ये आदान प्रदान नहीं है अच्छा, it is a typical one way energy, मतलब ये एक तरफा है energy exchange जो नीचे के तीन चक्रों है वो एक तरफ से दूसरी तरफ जाता है, दूसरी तरफ से नहीं आता और एक व्यक्ति देता है और दूसरा प्राप्त करता है यही कारण है कि कोई व्यक्ति हम पर हाथ रख सकता है और हमें कुछ समय के लिए बहतर महसूस करा सकता है तब उप्चार उर्जा समाप्त हो जाती है और हम स्वास्त की अपनी मूल स्थिती में वापस आ जाते हैं मतलब कि जब वो उर्जा की, उप्चार की उर्जा जो है वो आना शुरू, बंद हो जाती है कम हो जाती है तो हम अपने स्वस्थ हम स्वस्थ महसूस करने लगते हैं अपने आप में ये जो पीली रे पीला रंग की जो उपचार है वो एक बहुत अच्छी चीज है आम तोर पर इसके अंदर कोई बुराई या स्वयम की सेवा करने वाली उर्जा नथी होती अच्छा इसके अंदर बुराई और सुविस्टु सेल्फ वाली उर्जा नहीं होती रिदय को खोले बिना और उपचार करता के इरादे को सूचित करने वाले सच्चे उपचार के उर्जा एक्सचेंज की पावित्र द्रिष्टी के बिना इस तरह की चिकित्सा कितनी दूर तक जा सकती है इसकी केवल एक सीमा है मतलब कि यहां एक हद तक आप इस तरह की उर्जा अपने शरीर से किसी और को बिना आपका दिल का चक्र खोले दे सकते हो बिना इश्वर को साक्षी माने और बिना इश्वर को साक्षी माने विजिन अवद और कलपना किये बिना कि मैं यह उर्जा जो है वो दे रहा हूं बताए बिना इश्वर को सामने वाले को बिना बताए कि मैं आपको यह उर्जा दे रहा हूं मतलब एक इंसान अगर किसी को पीली किरन उर्जा देना चाहता है उसको उप्चार करने के लिए बिना बताए और इश्वर को साक्षी माने बिना अपने हाठ चक्र को खोले बिना यह एक हद तक ही की जा सकती है बहुत ज़्यादा दूर रहकर नहीं किज़े इसका मतलब distant healing नहीं कर सकते जब एक प्राकृतिक चिकित सकत निर्ने लेता है कि वह अपना उप्चार केवल विक्सित करना चाहता है तो वह कभी सफल तभी सफल होगा जब वह अपना दिल खोलेगा उससे पहले नहीं एक स्वाभाविक तोर पे अगर कोई healer है जो उप्चारक है जो चाहता है कि मैं अपने इस healing करने के तरीके को इसको practice करूँ या इसको सीखूँ और इसको शक्तिशाली बनाऊँ तो वह तभी सफल होगा जब वह अपना हाथ शक्र खोलेगा उसके इलावा नहीं खोले दिल से उप्चारक बिना बनने की सामान्य प्रक्रिया स्वयम को इतनी पूर्ण करुणा के साथ देखना है कि स्वयम को ठीक करना संभव हो सके दिल खोल कर या दिल से या ग्रीन रे से हीलिंग देना इस तरह से है कि अपने अंदर अपने मन में इतनी करुणा इतना प्यार और दया ममता माया भर के आप खुद को पहले तो आप खुद को हील कर सकते हो अपना उप्चार कर सकते हो तो दूसरों को देने के देने से पहले दूसरों पर प्रैक्टेस करने से पहले आपको पहले यह अपने उपर करने की जरुवत है एक बार जब खुद वो मतलब खुद को ठीक कर चुके हैं तो ग्रीन रे हीलर अपने पेशन्स जिनको वो ठीक करना चाह रहे हैं उनके उपर एक तरह से दया की दृष्टी से देख सकते हैं और उन्हें एक ऐसा वातावरन प्रतायन कर सकते हैं जिसके भीतर वे अपने उर्जा निकायों के भीतर एक वेकलप एक सन्रेखन चुन सकते हैं oh my god once the self is healed the green ray healer can look with compassion on his patients and offer them an environment within which they may choose an alternative alignment within their energy bodies मतलब के एक बार उन्होंने अपना उपचार कर लिया तो वो अपने patients को बड़े प्यार से दया माया ममता करुणा से एक ऐसा माहोल दे सकते हैं उन्हें चुनाव दे सकते हैं कि हम आपको ये दे सकते हैं अगर आप चाहें जिसके अंदर आप अपने शरीर को अलग तरीके से अपने चक्रों को अलाइन कर सकें और उस जिसकी वजह से आपकी तबियत ठीक हो सकती है और रोगी की अपनी स्विच्छा है अगर वो इसे अपनाते हैं और अपने चक्रा, अपने शरीर के चक्रों को बैलन्स करते हैं या नहीं करते हैं तो ये यलो रे हीलिंग में उसने इसलिए दिया है इसमें जादा ग्रीन रे हीलिंग के बारे में है लेकिन इसमें उसने इसलिए दिया है क्योंकि वो कह रही है कि पीली किरन उर्जा देना मुम्किन नहीं है सही नहीं है जहां तक मैं समझती हूँ पीली किरन जो है वो हमारे शरीर है और वो जब आप किसी को देते हैं तो बिना छुए बिना उसे गले लगाए बिना उसके इतना नजदीक जाए आप नहीं दे सकते मुझे याद आता है कई फिल्मों में देखाया गया है कि कोई मर रहा है ठंड से तो उसको बोला जाता है कि इसको अपने शरीर की गर्मी दो तो ऐसा कई फिल्मों में देखाया है कि उनसे बिल्कुल चिपक के गले लगके कपड़ों के बिना अपने शरीर से उनको वो उर्जा दी जाती है जिससे वो इनसान मरता मरता फिर से जीवित हो जाता है हो सकता है मुझे इस बारे में ये तो पता था कि ये फिजिकल ही होता है कि फिजिकल हीट बॉड़ी की देते हैं लेकिन पीली किरन उर्जा हमें दूसरों को नहीं देनी चाहिए और बिना हाट चकर के खोले और ग्रीन रे दिये बिना पीली के रण नहीं देनी चाहिए या नहीं दे सकते ये मैं नहीं जानती थी बहुत सारे healers जैसे इसने Jesus की बात की Apostles की बात की इन्होंने ऐसा किया क्योंकि उनके पास एक तरह से इश्वर की ताकत थी बहुत सारे healers कहते हैं honestly speaking मुझे भी मना किया गया है कि मैं किसी को रिकी energy ना दो या किसी को healing energy ना दो क्योंकि होता क्या है कि सामने वाले की बिमारी मुझे में आ जाएगी इस तरह से बहुत सारे लोगों के वो औरा के उपर होता है अगर आपका औरा वीक है आप emotionally बहुत कमजोर हो तो आपका औरा वीक होता है अगर आप बहुत ज़्यादा emotional हो और औरा वीक होता है तो दूसरों की negative energy आप absorb कर सकते हो खीच सकते हो अपने अंदर और इसी तरह से इसी वज़े से मैंने रेकी करना बंद कर दिया और इसी तरह से थीटा में ऐसा नहीं है उसके अंदर आप अपनी energy यूज नहीं करते हैं रेकी में आप अपनी energy यूज करते हैं अफकॉस यह आपके intention पर है कि आप इश्वर की golden white light यूज करते हो या violet light यूज करते हो अपने heart chakra से green light यूज करते हो कौन सी light यूज करते हो इसके उपर निर्भर है कि आप कौन सी healing करते हो और बहतर सबसे बहतर यह होती है कि आप green light energy दो तो यह यहीं खत्म हुआ and long break के लिए sorry but I've had some issues and some personal problems Thank you